शिमारू के नई वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें बाहूबल में नदिया बहा सकता है परन्तु बाहूबल को सहारा होता है विश्वास का यदि मन में विश्वास ना हो तो बाहूबल किसी काम का नहीं वो कौन सा बल है कि मोर आकाश की ओरत आखते हैं वो विश्वास ही तो है जिसके कारण वर्षा होती है और दोनों की प्यास भुचती है परन्तु जब पाप के बाहूबल का सामना धर्म के विश्वास से होता है तो बाहूबल हार जाता है और जीतता है विश्वास विजय होती है आस्था की यदि आप सत्य के मार्क पर चल रहे हैं और आप अपने इश्ट में आस्था रखते हैं तो किसी भी पापी का बल आपका कुछ नहीं बिगाग सकता करका बला गला ओला करीजी हैं इस चीर के हर धागे का रिण सौ गुना करके चुकाएगा तुम्हारा ये सकर अब्युद्धानम्मधर्मष्या तदात्मानम् स्रिजाव्यानम् अब्युद्छरोर है उडह चली Prime स्री ऑल्हाँभा कि अब्युद्ड़ स्यूर्स यास स्के方面 स्टनामम्ष्या लुद्टरोर। एंद वह मां नपुम्म्मणर्फ कढ के लिएक चैनर प्लब हैं। याओ। थाओ। जब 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 जढ जब जब एनरश ईया है जब जब जल एम्लिट जब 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 आपको एम्लिट झार जो प्हाट करता है जदा जदा ती खर्मस्या, आदे पावती भारता, अप्नु पारम कर्मस्या, अदा पारम स्रय जाम्या, जदा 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 ाझनागウ झतना जुदिता पnantाय contagion ं़र में ं़र में ं़र में ं़र फिर्ग शेक रिष्ण गो विंदा महें पूरादी निट नारा यपाज़ नेवाजुटेवाजु प्रिष्विष्णा मुदिष्णा महें मुदारी नात नारा यहाजु पेवा प्रिष्णा मुद नारा यहाजु पेवा फ्रिष्णा मुद नारा यहाजु पेवा में किषन दोविपन औरय पुरारी देनानन खराय इवाओ वेर में में किषन दोविपना सर्य इवााओ जेनानन खराय इवाओ येर अजज द्रोपती पुत्री द्रोपती यह क्या नर्थ हो रहा है सबावे मेरे निकट मताईएगा माताश्री मैं मलीन हूँ नहीं नहीं पुत्री थिरी पुत्रवधु मलिन नहीं हो सकती मैं आपकी पुत्रवधु नहीं नाहीं कुरुवंश की कुलवधु और नहीं आपके पुत्रों की पत्मों मैं एक जीता जगता शव हूँ शव इस संसार की स्त्रियों की लुटी हुई मर्यादा का मैं कुंद हूँ इस स्रिष्टी की सभी स्त्रियों के आसुओं का आज मैं अगनी नहीं आज मैं अगनी सुता नहीं स्वयम अगनी हूँ इस मूक मौन सबा के शम्शान में जलते हुए नारी के मान के शिता की अगनी हूँ मैं जो सब कुछ भस्म कर देगी सब कुछ नाश कर देगी मैं जीव नहीं साक्षाथ मृत्यू हूँ केवल मृत्यू इस सभा में उपस्थित प्रत्ये का धर्मी की केवल मृत्यू जो इस नगन सभा में विनाश का नगन नित्य करेगी जो सभा मेरा अपमान देखकर मौन रही वो सदा के लिए मौन रह जाएगी मुझसे हरन किये गए वस्त्र इस सभा में सभी की शव वस्त्र बनेंगे जिस जिस ने मेरे अपमान पर अठास किया इस सब की मित्यू पर ऐसा बिलाब होगा कि संसार युगों तक परण रखनेगा मैं याग यसेनी श्राप देती हूँ इस सभा को कि तरी मुद्री इने श्राप मतो अपनी जेश्ट माता की बात सुन लो क्यों सुनू मैं किसी की? क्यों? जब मेरी जीतकार किसी ने नई सुनी तो फिर क्यों? श्राप कर दो पुत्री मेरा श्राप ही श्राप है महरानी क्योंकि यदि दंड दिया तो इसी जीवन के प्रत्येक शण में नर्ख का अनुभव होगा इने ठीक कहा पुत्री पांचाल इन सब को जीवन के हड़ पर नर्ख का अनुभव होना चाहिए हस्तेनापुर के wilk ये रक्षकों के मत् सु हस्तंअपुर के आपचारू के रहते का हस्तंअपुर के आचारियों के रहते कि संसार के सबसे बड़ी नीथी rudड़ों के मत्जट ये नक कैसे हुआ आप से मुष्टी महामंद्री, हस्तनापर में अन्धेयों का प्रारम कैसे हुआ। क्यूं नहीं आपने इच्छ हमनित्य मागली ताज़्री, और आपने, क्यूं नहीं आपके हिवाड़ों से अपने रहने को बेद लिया द्रोन अचारिया। अच्छ नुम्हारे मौड रहने के कारण देवफ़ों पर से विश्वास उच्छुका है मेरा। कैसे उने दियागी अपका। कैसे बढ़के इनके दास। कैसे। मैं दुआर खास। क्रिश्ण के नाराएनी सेना लेकर आउगी। और बल्राम के बर से विनाश कर दूगी इसका। सुन रहे हैं आप महराज। सुनाई तो दे रही है ना आपको। फस्तिनापूर के ओर पढ़ रही इस विनाश के पच्चा। अपने आगों पर पट्टी बानते समय। मैंने ये नहीं सोचा था कि एक दिन ऐसा भी आएगा। आप अपने मन के आँखों पर पट्टी बान लेंगे। अगर थोड़ी सी भी लच्चा शेश है आपने। तो कुछ कीजिए। इस जुआला मुखी को फटने से रोक लीजिए महराज। आज निश्चित रूप से ही हस्तनापुर लचित हुआ है। पांचाली, पुत्री, मैं तुम्हें बर देता हूँ। तुम जो चाहोगी ऐसा ही होगा। क्या चाहती हो पुत्री, मांगो। मेरा वचन है तुम्हे। एक स्ट्री के लिए उसका मां सबसे बढ़ा होता है। और इस सबहों में पहले उसका सब को चीन लिया। और अब ये प्रस्ताव रख रहे हैं। कि जो बर मांगोगी मांग लो। अब मैं मांगूंगी नहीं। दूंगी। श्राब दूंगी। मैं या किसे नहीं इस कुरुकुल को श्राब देती हूं कि रहे। ट्रमा करो। मेरे मूर्क पुत्रों को श्राब देकर उनका त्राब मत करो। तुम्हें जो चाहिए वो मांगो। परंतु श्राब मत दो। मुझसे जो चीना गया। वो मुझे कोई नहीं लोटा सकता। परंतु इस अधर्मी खेल में मेरे पतियों से जो चीना गया। वो उने लोटा दीजे। इस अधर्मी खेल में उनसे उनका बल चीना गया। शस्त्र चीने गया। उनका राज्य चीना कया। उन्हें उनका बल, उनका मान, उनके शस्त्र, और उनका हारा हुआ राज्य लोटा दीजे। अब भी मौन है सब। और आप कह रहे थे। दिया। जो तुमने भागा दिया। बांड़कों का राज्य, संपत्तिक, शस्त्र पॉर्ट पर। मैं सब लोटाता हूँ। नहीं पिताश्री, तेरी जीतनी हुई संपत्तिक हूँ। लोटा लेका अदिखार, आपको नहीं है पिताश्री। मैंने इस यूत में जो भी जीता है। वो अपने मल पर जीता है। अपने। बिना चल के जीता है। बिना युदिष्टेल को बिवश्किये जीता है। बिना धर्म किये जीता है। प्र क्यों। क्यों मैं इस दोटा तूम। क्यों। यहाँ आप बताएं मामंत्री। सब बताएं। आप सब पताइए कि इस दियूत में कोई भी अधर्म हुआ है कोई भी फिर से मौन हो गए सब अधर्म सामने खड़ाओं के पूछ रहा है कि उसने क्या अधर्म किया और सब पर से मौन इस सबाव में इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी आप सब मौन है रहिए मौन सब रहिए मौन पर अधर्मी दुर्योदर को उसके कूकर्मों का दड्ड अवर्ष्य मिलेगा और उससे पहले इस सबाव में उपस्तित वो हर्व्यक्ती जिसमें मौन रहकर ये अधर्म होते हुए देखा उन्हें उनके मौन रहने का दड्ड मिलेगा श्राप है ये अपनी सुता द्रापदी का जसके का अवस्तित व्याद साव प्रापदी जसके डावपन से का अवस्तित झाल झाल